आज हम आई उपीसी नॉमनक्लेचर को डिसकस करेंगे कि आई उपीसी नॉमनक्लेचर जो है वो कैसे किया जाता है तो आई उपीसी नॉमनक्लेचर की जो ट्रिक है वो कहला कि हमारी SPPM, इसका फुल फॉर्म होता है, सोला पुर का पपू मिर्ची, तो सोला पूर का पपू मिर्ची, इस ट्रिक की हेल्प से, आप किसी भी और्गनिक कंपाउंड की IPC नेमिंग जो है, वो आसानी से कर सकते हो, अब आइए इस SPPM का मतलब जो है, वो क्या होता है, इसके बाद जो हमारी SPPM ट्रिक है, तो SPPM ट्रिक में, ये जो ऐसे वो सब्सुटेंट क्रोप कोरेप्रेजन करता है, इस प का मतलब प्रिंसपल चेन से है, इस का मतलब प्राइबरी सफिक से है, इस M का मतलब जो है, वो मेल Nelson क्रूप से है, तो जब भी हमें organic compound की naming करनी होती है तो हमें organic compound को SPPM methods से हमें arrange करना होता है सबसे पहले हम साच्टेंट लिखते हैं फिर principal chain लिखते हैं फिर primary suffix लिखते हैं फिर main function group लिखते हैं आपका principal chain और main function group किसी भी organic compound में एक से जादा नहीं हो सकता मतलब principal chain हमेशा एक रहेगी और main function टू पकर present है तो एक से जादा नहीं हो सकता आपका primary suffix एक से जादा हो सकता है substitute पी आपका एक से जादा हो सकता है ठीक है तो हमारा arrangement जो है वो SPPM order में ही किया जाए का आप देखो ज़रा principal chain का मतलब होता है longest carbon chain ठीक है यह longest carbon chain इसको हम principal chain पूलते हैं primary suffix जो है मतलब carbon chain के बीच अगर single bond है तो आगर एन अगर हमने double bond लगा दिया तो एन हो जाएगा अगर triple bond लगा दिया तो आइन हो जाएगा अगर दो double bond लगे हैं तो डाइन अगर एक double bond एक triple bond है तो इन आइन हो गया तो यह हमारे primary suffix होंगे है main function group और substituent group इनको हम कैसे पहचानेगे फिर main function group and substituent को हम कैसे पहचानेगे तो main function group and substituent को हम पहचानते है priority tables है तो priority table का video जो है वो description में उसकी link जो है वो मिल जाएगी आपको तो priority table को आप ऐसे समझ सकते हो कि अगर मान लीजिए कि एक compound में एक से जादा ग्रूप अटेस्ट है अगर मान लीजिए कि आपका birthday है और आपकी birthday में जो है आपने बहुत सारे अपने महमानों को बुलाया और अचानक से आपकी birthday में प्रिंस्पल सर जो है वो आ गए तो फिर attention जो है वो collector साब के अरप अगे जाएगा अगर मान लीजिए कोई संसर आगया तो फिर इसरे अगर माने जो है नरेदी मोर्य साब आ गये है तो फिर attention जो है वो नरेद मोर्य जी के अरब जो है वो पढ़ जाएगा तो जिसकी तरफ अटेंशन ज्यादा होता है वह हमारा मेंन फंक्शन होता है बाकि सब स 있는데 जल्याएगी तो प्रिंस पल्ष सर् – कल्क्टे ρ साब सां सर् और लरें की का जाएगे चार उसे तो प्रैम प्रिंसितर वह हमारे मोदी साफ है वह हमारे में फॉंक्शन रूप हो जाएगे बागे तीन क्यों है वो सब्सुट्रेंट में चड़े आएगे कि जब कोई नहीं आया था के वल प्रिंस्पल सर्थें तो प्रिंस्पल सर्व में थे तो ऐसे हम यह कर लेते हैं अगर मान लिए यह पांच ग्रूप में से सबसे टॉप पॉजिशन इसकी है मान लिए तो यह हमारा में फॉंक्शन गूप हो जाएगा बाकी सब सब्सुट्रेंट में चाहिए आओ यह हमारे पater एक है कमपाउंट है यह इसमें चेंट वन टू थी फॉर फाय फाय पाई क्षए लुट हमारी यह हैं एक दूर तीन चार इद आपको मोई सर्थी में सेस्थी यह इस है आप ने इसको गरूप माना इसको चेंड में बाना तो बहő यह चेंड के अंदर है क्योंकि इसको number दिया जाएगा इसको number नहीं मिलेगा इसको substitute मालना पड़ेगा simple सी बात है तो numbering देखो कहां से करेंगे तो numbering हम उस end से करेंगे जहां से हमारा main function ग्रूप पास में हो तो numbering हमारी यहां से होगी one two three four five क्यों होगी क्योंकि ये group ये ग्रूप ये ग्रूप और ये टेबल में ये ग्रूप सबसे ऊपर है इस करेंगे हमारा main function group है और बाखी ये तीरों कैसे होगा है तो जिस end से हमारा main function group nearest होता है उस end से जो है वो numbering करते हैं तो आयो पीसी nomenclature के हमारे पास ten rule है ten important rule है तो उन rule को हम one by one जो है वो discuss करेंगे पित example के साथ है इसके बाद हम आयो पीसी nomenclature के rules को discuss करेंगे जिनमेंसे पहला रूल है से लेक्टी longest carbon chain तो हमें longest carbon chain का selection करना है और हमें यह याद रखना है कि उस carbon chain में main function include होना चाहिए और हमें ऐसी chain का selection करना है जिसमें हमें maximum group जो है वो मिलें ठीक है तो longest carbon chain का selection करते समय आपको यह दो चीज़ें याद रखना important है तो देखो दोरा एक हमारा यह compound है तो longest carbon chain यहाँ पजे one two three four five carbon की यह one two three four carbon है इदर से पर होगा यह तो फाइब carbon की chain यह है तो यह हमारी chain का selection हो गया अब चुकि यह जो CS3 group है यह क्या है यह chain में include नहीं है इस का रखना यह हमारा group माना चाहेगा ठीक है इदर पर 3 होगा फिर दूसरा है CS3 CH2 4 CS3 तो जब भी आप chain का selection कर लें जाने तो यह CH2 whole 4 लिखा हुगा तो इसको हमें break करके लिखना है ठीक है तो लिखेंगे CS3 CH2 4 times लिखना है ठीक है तो यह CH2 4 times लिखती यह और यह CS3 तो यह जो है इसको हम ऐसे लिखेंगे और अब हमारी chain कितने होगी हमें 123456 carbon की chain होगा तो यह हमारी chain है ठीक है फिर देखो एक compound हमारा यह है तो यहां पर C2H5 मतलब दो carbon एक साथ लिखे हैं इसको में क्या करना ब्रेक करके लिखना है और फिर chain का selection करना है तो यह जो है CH3 यह CH2 CH3 ठीक है और यह CH2 और यह CH3 तो अब देखो longest carbon chain का selection करोगे तो देखो देखो ज़रा 12345 carbon की हमारी यह chain होगे ठीक है अगर carbon जो है वो कम में है तो उसको हमें क्या करना है ब्रेक करके लिखना है इसके पाद chain का selection करना है तो सबसेर पर तोड़ो फिर chain का selection करो अब देखो ज़रा 123456 123451234 तो यह 6 carbon की chain है अगर हमने यह chain का selection किया तो यह है जो ग्रूप को number देवर पाएगा और यह जो हमारा idea है यह हमारा main function group कहना होपा है तो हमें ऐसी chain का selection करना है जिसमें main function group include हो वो छूट ना पाए ठीक है ना भले chain छोटी हो जाए लेकिन main function group नहीं छूट पाए तो देखो यह हमें छोटी chain का selection कर लिए क्यों कर लिया क्योंकि हमारा main function group छूट रहा है तो यह chain हमने select कर लिए अब यह जो group बचा है CH2 CH3 इसको हम क्या बोलेंगे यह हमारा हमारा C2H5 हो जाएगा इथाई ग्रूप अब यह हमारा C2H5 मतलब इथाई ग्रूप हो जाएगा फिर इसके बाद हमारा फेट नंबर का example है CH3 whole thread C CH2 CH3 तो इसको हमें break करके लिखना है तो यह CS3 3 times है तो यह किस से connect है इस carbon से connect है तो 3 CS3 जो है वो ऐसे छेन करके लिखना है अब हमें longest carbon chain का selection करना है तो यह कि बाद करें तो इक फिर इसकी बाद करें तो इसको क्या करने हैं बेक करके लिखना है इसको आप に तो इसको ब्रेक करके लिखना है फिर इसके बाद चेन कर से अगए तो यह हमारा ऐसा हुजा को कैसे लिखा जाएगा तो यह हमारा ऐसे लिखी जाएगा अब करो लॉंगेस्ट करण चेन का से लेक्शन होरा ऐसा हो जाएगा इसे इसे चेन से बाहर है तो यह तो जैंगए जो चैन की अंदर आ गए वह चैन में कांट किये जाएंगे और यह बाहर है वह गरोप बन जाएगे ठीक फिर इदर पर देखो इदर पर 1234 51234512345 तो चेन का सेलेक्शन ऐसे करना है जहां पर हमको maximum group मिले हैं तो आपको एक दो तीन ग्रूप मिलेगे अगर आपने ये chain का selection लिया तो आपको एक और दो गूप मिलेंगे और अगर आपने सीधा chain लिया ये बागा तो दिखां एक गूप ये दूसरा गूप ये तीसरा गूप ये और चौथा गूप ये चार गूप हमको मिल रहा हैं तो हमें वो chain का selection करना है जहां पे हमें maximum तो बस यह हमारे चेन का सेलेक्शन हुआ तो जब यह आपको महा कंजू सादमी बनना महा कंजू सादमी का मतलब है कि मिले ज्यादा खर्चा हो कम मतलब दिया कम से कम जाए और मिले ज्यादा से ज्यादा तो सब्सुट्ट्वेंट ज्यादा से ज्यादा मिले तो हमें वो चेन का सेलेक्शन करना है क्यों कि हम तो महा कंजू सादमी और जब नंबरिंग की बात आएगी तो नंबरिंग जो है वो ऐसे की जाएगी कि कम से कम नंबर मिले ग्रूप को तो यह हमारा रूल वन हो गया इस उसके पाद हमारा सेकेंद रूल है जिसको की हम हम लुएस नंबर भूल भी बोलते हैं तो लोगत से हैं मतला को नंबरिंग जो है कारवन कांपाउन का उस टर्मिनल से करना है जहां से हमको में पढ़ता है ego के हमारी सेक år हो गया अगर माल देए ऐसी सिटोईशन आजाए कि जो हमारे सब्स्रिट्ट्ट ग्रूप हैं वो सेम पोजिशन पर पड़ रहे हैं तो फिर वहां पर हम अलफावेटिक और जो है वो एप्लाई करते हैं जो ज़र यह हमारा पहला है इसके पहला है यहांपर उपज लगा है यह हमारा में फॉंक्शन रूप है और यह हमारा कैसा होगा है यह से पढ़ रहा है यह सब्सेदर रहा है लेकिन हम को तो numbering किस terminal से करता है जहां से main function पास पढ़े तो यह main function terminal यह हो जायागा, यहां से number हमें start करेंगे, तो यह हमारी chain हो गई, numbering उस terminal से दी जाएगी, तो यह देखो, यह one, यह two, यह three, यह four, और यह five, तो यह substitute और यह हमारा main drop हो गया, फिर देखो, एक compound हमारा यह है, second position पे seal substitute group है, इनमें से main function group कोई नहीं है, दोनों ही हमारे कैसे है, substitute group है, कैसे पता चलेगा, priority table से पता चलेगा, ठीक है, तो वो वीडियो देखा है, important है, तो किस terminal से start करना है, जेखो, alphabetic order हम यहां पे apply करेंगे, अगर आपके substitute group same position पे आ रहा हैं, तो कौन सा order apply करो है, alphabetic order apply करो BR क्या बोलते है, bromo, CL को बोलते है, chloro, तो bromo का B पहले आ रहा है, alphabetic में, तो यहां से start करेंगे, तो इस terminal से number start करेंगे, 123 and 4, तो chain हमारी हो जाएगी यह, फिर इसके बाद हमारा यह 3rd है, 1 and 2 second carbon पे double bond है, 1 and 2 second carbon पे triple bond है, दोनों ही हमारे कैसे है, substitute group में आते है, right, double bond, triple bond, आते हैं, same position में पढ़ रहा है, तो double bond को हम क्या बोलते है, double bond को हम बोलते है, in triple bond को हम बोलते है, iron, तो in alphabetic में पहले आता है, तो number कहां से start होगी, इस terminal से, क्योंकि इस terminal से, यह double bond पास पढ़ेगा, ठीक है, तो यह हमारी chain हो गए, और number हम कर चुके है, यहां पर देखते हैं, यहां पर यह COH ग्रूप, यह हमारा main function ग्रूप है, और यह substitute है, right, अगर main function ग्रूप में carbon है, तो वो chain में इक्लूड होगा, ठीक हो main function ग्रूप भी रहेगा, और chain का parting रहेगा, मतलब उसको number दिया जाएगा, यह तह है, कब अगर main function ग्रूप में carbon है तो, तो चुकि यह main है, तो number हम यहीं से start करें, तो यह one, यह two, यह three, और यह four, फिर यह, यह CHO ग्रूप है, यह alcoholic ग्रूप है, तो अल्ड है ग्रूप में carbon है, तो वो chain में count किया जाएगा, तो number हम यहां से होगी, one, two, three, and four, यह main है, यहां substitute है तो आपको number देना आ गया, तो यह हमारा second rule हो गया, फिर इसके बाद हमारा rule number third है, if the chain contain two, three, or more double or triple bonds, numerical prefix like di, tri, tetra, are added to primary suffix and extra a has been added to the word root, word root मतलब principle chain से है, तो word root का मतलब होता है हमारा principle chain, तो देखो जरा, यह हमारा compound है, इसमें दो double bond है, right, तो numbering जो है वो इस terminal से दिया जाए, क्योंकि double bond यहां से पास पड़ रहा, पहली कारवन पड़ रहा, यहां से second carbon पर double bond है, तो यह one, यह two, यह three, यह four, यह five, पाच carbon की chain है, मतलब pent, ठी है, और double bond है तो in, यह तो आनत तय ह है, अब वो कह रहा है कि अगर एक से ज़्यादा double bond हो, तो फिर primary जो आपका, जो prefix है, ठीक है, इन आई, वहां पर die, टाई, टिक्टर जो है, वो लगाना है, die मतलब 2, तो die in हो जाएगा, और extra a जो है, वो add करना है, कहां word रोगया है, तो देखो, इसको हम, यह पेंट इन, यह तो हमको पता चलिया था, extra a जो है, इसमें add करना है, तो यह बन जाएगा, पेंटा, और दो double bond है, तो यहां पर die जो है, हम add करेंगे, die मानने 2, तो die in, पेंटा डाई इन, ठीक है, पोजीशन भी आपको बतावना है, तो one and third पे है, तो ऐसा हो जाएगा, पेंटा, one, comma, three, die in, right, तो यह नमारा, नौन तीर चलोगया, इधर की बाउट करें, तो, one, two, second, पे triple bond है, one, पे triple bond है, तो number यहां से बजाएजी, three, four, five, हावार की six, ठीक है, तो six carbon है, तो आएका hexa, यह हमने add कर दिया, अब हाँ position बता नहीं है, यह one है और यह fourth है, तो one, four, die, two triple bond है, तो die in, फिर हमारा third number है, अब इस compound में एक double bond और एक triple bond है, ठीके ना, तो यहां पे die try नहीं आएगा, क्यों, क्योंकि एक double bond है, एक triple bond है, बतल एक से ज़्यादा double bond होना चाहिए, तब यहां पे यहां पे यह बहला rule apply नहीं होगा, तो one पे double bond है, यह पे double bond है, चूंकि double bond को हम priority पहले देते हैं, क्योंकि दोनों हमारे कैसे substitute group है, यह in, e से start होता है, यह in, y से start होता है, तो in alpha बे पहले आता है, इसका रणम नहा से हो, one, two, three, four, और फिर five, पांच का रणम है, तो आएगा pent, जहां हम naming करते हैं, तो double bond पहले आता है, triple bond बाद में आता है, तो one पे double bond है, तो one in, four, iron, तो यहां पे in का e जो है, वो erase हो जाता है, जान रखना है, ठीक है, तो e कहा कहा erase होगा, यह हमारा rule, फोर्थ जो है, वो हम को बता रेगा, तो इस जगे हमारा e जो है, erase हो जाता है, टिक, इसके बाद हमारा rule number फोर्थ है, जो हमारा main function रूप होता है, उसके दो नाम होते हैं, एक prefix नाम होता है, दूसरा suffix नाम होता है, जैसे एक बच्चा है, उसके school का नाम राखुल है, और घर का नाम पप्पू है, तो पप्पू नाम prefix हो गया, और राखुल नाम suffix नाम हो गया, ऐसे ही main function रूप के भी दो नाम होते हैं, एक school का और एक घर का, घर का नाम prefix name है, इसकूल का नाम suffix name है, तो main function ग्रूप का जो suffix name है, उसको हम secondary suffix बोलते हैं, अगर हमारा secondary suffix जो है start होता है, अगर किसी बॉबिल से स्टार्ट होता है तो जो हमारा जो प्राइमरी सब्फिक्स है उसका ये जो है वो हम हटा देते हैं ये को हम एरेज कर देते हैं इसको हम ट्रॉप कर देते हैं ठीक है for example जो हमारा मेंट फ़ंक्शन्ट ग्रॉप इसका नेम जो है वो ओल होता है इसका पर हमेहारा कीटोन भूप है ये इसको हम बोलते हैं ठीक लिक ऐसिड आ से स्ट दो यह से स्टार्ट हो रहा है ठीक है तो जो हमारा primary suffix primary suffix क्षच कलता है एन इन आईन तो एन इन आईन का ए जो है वो एलेस कर दिया जाता है ठीक है अगर हमारे main function group प्छो है वो किसी bubble से start होते है तो जो हमारा primary suffix से इन इन आईन उसका इन जो है वह हम अधा देते हैं, अब दो हुझारों यह हमारा एक्साम्पल बन है, ठीक है, नम्बरिंग कहां से करनी है, इस टर्मिनल से करेंगे, क्यों करेंगे, क्योंकि यहां से और पास पहल रहा है, तो वन टू एंड थ्री, ठीक है अब कितने कारवन की चेन है तीन कारवन की चेन है ठीक है तो लिखा जाएगा प्रोप हमको ओडर जो है वह एस पीपी हमें अप्लाई करना है एस मतलब सफ्टूटेंट एपसेंट है पी मतलब चेन प्रिंस्पल चेन तो वह गया प्रोप पी मतलब ट्राइमरी सफिक्स तो आएगा एन क्यों क्योंकि यहां पर सिंगल पॉन है कारवन के बीच वाएगा एन और ओएच को हम बोलते हैं और तो वन और वन पोजीशन पर त आएगा तो प्रोपेल वन अलूब गया से केल एक्जांपल देखते हैं कि नंबर कहां से करें गएं देखो यह कीटों ने क्रूप हमारा में है तो वन टू ठी ठी नंबर पर आपका कीटों ने पर पढ़ रहा है फिर हम नंबर यहां से श्टार्ट करते क्यों क्योंकि यह यहां से करोगे तो इसको फोर्ट नंबर मिलेगा यहां से करोगे तो इसको तू नंबर मिलेगा तो वान टू ठी तो देना हमें कम है क्योंकि हम महां कंजूस हैं इसको हम चार नंबर देंगे तो हमारे कंजूस को क्या हो जाएगा धका लग जाएगा धबा लग जाएगा इसको तू नंबर कम चेकम नंबर देना है तो यह हमारा सॉफ्टूटेंट ग्रूप है तो सबसे पर यह लिखा जाए कि तू मिठाई बज़ने प्रिंसपल ने प्रिंसिपल चेन कित्य कांत पांच करण अगया प्राइमरी सफिक्स इंगल वों है तो आहएगा एट और फॉट एंऊन तो यह हमारा suffix name जो है उसे start हो रहा है इस कारड़ यह जो है वो हट जाएगा टिक यहां पर देखूंँ यह हमारा main function रूप है इसको number दिया जाएगा क्योंकि उसमें carbon है ठीक है chain है हमारी यही होगी number यही से start होगा क्योंकि यह main function रूप है ठीक है और यह हमारा substitute है तो सबसे पहले एस मतलब substitute रिखा जाएगा थी लोगों को फिर चार कर्मन की चीज़ है तो लिखा जाएगा ब्यूट single bond है तो आएगा एन और इसको हम क्या बहुत है तो वन को एक ऐसेट तो यह वन को एक ऐसेट बन लिखो या ना लिखो को दिक्कत नहीं है यह एरेज हो जाएगा ठीक है इसकी बात आती अगर एक double bond है तो यहां भी हो जाता है ठीक है नम्बरेंग नम यहां से देंगे क्यों घेंगे क्यो क्यों हम प्राइवट्टी देते हैं तो 20 वॉन हमारे यहां पीको अगर सें में पूझी से अगर सेंट पर ना आको होता तो फिर नम्मर यहीं से होती है कि अगर तो प्रेंश पर चेन पर प्रेंश पर चेंट पांच करवन की तो आएगा प्रेंट फिर ले लेका जाता है तो वन नमबर पर आएगा एगा आएगा आएगा तो यहां भी हम यह एरेज कर देते हैं ठीक है तो याद रखना डबल बॉन अगर साथ लहें तो फिर जो इनका एरेज कर दिया जाएका फिफ्त नंबर, लॉंगेस्ट कार्बन चेंड तो हमारी यही दिखाई दे रही है, बन नंबर पर ओच यहां भी बन नंबर पर ओच है, कहीं से भी कर दू, जहां से कर देखे हैं, वर्डूरुप लेखा जाएगा, कितने कार्बन के चेंड़ तो लेखा जाएगा, प्रो, सि क्योंकि यहां पर यह जो है क्यों क्यों क्योंकि और जो है उसके पहले क्या गया तो डाई के कारण जो है वो यह जो है वो एरेस नहीं हो पाया कि अब इधर देखो कि इस यह जो में फंक्शन रोफ है वन टू थ्री एंड फॉर यहां से भी नंबर ही करते हैं कोई दिक्कत नहीं है सब्सुटेंट अप्सेंट है तो चार कार्वन की चैनल तो लेखा जाएगा ब्यूट सिंगल अपन है तो लेखा जाएगा इन बन और फॉर्थ पे क्या है में पंक्शन रोप तो बन कमा फॉर यह डाई और अग डाई क्यों आया क्योंकि दोनों ग्रॉप कैसे ही कि आग प्रिशन वाट वटन शल्वर जो चैनल तो जैसे यहां पर इस गंपाउंड में जो है वो ऊप्शन ने कार्वन चैनल को क्या कर दो अप्रेक कर दिया तो हमारी लॉंगिस्ट कार्वन चेनल है वह यह बने यह हमारा एक एथर है तो वन एंड टू ऐसे नमबर दिया पूरा यहां फर्य है फर्य करती है तो यहां पर दो कार्वन की डों कार्वन यहां heart पाठ तो ये क्या बनेेगा एथौक्सी और ये एथेन थे तो ये thawksuy E1 तो वल पे थॉक्सी एथेन यह हमारा एक एस्टर है तो यह वन एंड यह तो दो कारवन की यहां पर चेर है और हमारा यह मिथाइल यह सब्स्ट्रिट्वेंट है तो लिखा जाएगा मिथाइल एथेन लुएट एथेन ओएट अब चुकि यह वेट वो से स्टार्ट हो रहा है इसका रही जो है वो इरेस हो जाएगा इथेन ओएट फिर इसके बाद कि हमारा फोर्स लंबर का है तो यह जो कंपाउंड इसको हम ऐसे लिख लेते हैं यह स्यस्ट्री तीन है तो इसको नाइट्रोजन से ऐसे जोड़तेते है है अलग अलग तो यह हमारा चेंड हो गया और इसको हम सब्सूट्रेंट मालेंगे तो यह दो ज़िख लाँ है एन कॉमा एन डाज मिथाल दो मिथाल प्रूफ हैं जो नाइट्रोजन से कनेक्ट हैं तो एन कॉमा एन टाइम मिथाल और यह मिथेन अमाइन अब चुकि अब इसको हम लिखेंगे ऐसे च्छी च्छी और इसको ऐसे टच कर लेता हैं तो यह हमारी चेंड हो गए और यह दो हो गए सब्सूट्रेंट तो लिखा जागा एन इत्याइल एन मिथाईल पहले क्यों आया है कि यह इसे स्टार्ट हो रहा है अलफावेट और यह मिथाईल अलफावेट में पहले आ रहा है तो लेखा जाए और इसके इन अमक्ति हैं तो यह हम नहुंद फिप्त हो गया इसके बार आए मार रोल नमबर शिक्स है if the ordinary compound contains more than two similar terminal groups and all of them directly attached to the parent chain then none of them form a part of the parent chain special suffix are used to name deed जैसे कि यह COH group है इसके लिए special suffix है carboxylic acid, CHO के लिए है carbaldehyde और CN के लिए है carbonite trial तो यह six number का rule देखो जरा यह क्या होता है examples आपको समन में आएगा हमने लिखा यहां पे CH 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 और यहां पे CN CN और CN जो है वो अटेक्स कर दिए तो यहां पे 2 और यह 2 कर दो अब देखो होगा क्यों यहां पे कि strongest carbon chain हमारी यह हो जाएगे इस six number rule के कॉर्ट है अब यह जो हमारे ग्रूप है में फंक्सन ग्रूप इनको नंबर नहीं दिया जाएगा क्यों क्योंकि अगर आपने longest chain आपने यह मानी तो इसको नंबर नहीं मिले दा और चूंकि यह भी होना में फंक्सन गूप है और में फंक्सन गूप को नंबर देना जरूरी है तो आप किसी एक ग्रूप को क्या कर रहे हो इसकिप कर दोगे तो फिर आईउपी से ने से लिस्ट किया कि अगर तीन ग्रूप जो है वो डारेक्टली चेन से अटेच्ट हूं जिसमें कार्बन है तो फिर आईउपी सी कहता कि फिर आप किसी भी ग्रूप को नंबर नहीं दिया ठीक है तो फिर यहां पे इस पेसल सफिक्स जो है वो यूज किया जाएगा ठीक है इसका नॉर्मल सफिक्स नेम क्या है नाइट्राइल तो यहां पर इस पेसल सफिक्स नेम यूज किया लिया कार्बो नाइट्राइल ठीक ना तो यह वन यह टू और यह थी तो हमारे चेन की वाद तीन कार्बन की हो गए है ना तो तो तीन कार्बन की चेन हमारे यहां पे हो हो गए तो तीन कारबन मुं के अभूब्र से हैं बोलते हैं प्रोप सिंगल इन रधा में और यह क्या है हमारे कारबोन यह लाएक कर बोन टू एन्टी पर जिशन ऊपम तो में तरी ट्राइट कार्बो नइट ट्राइट है तो प्रॉपेन वंटू थी ट्राइब कार्भोष नैट सर्ट हाल अगर यहां परे स्यग्राइब क्या होता हुटा कि फेल्ट सीँ% प्रॉपेलमगोा यद्लों नैटू केटील पॉटक्वाव मासेट ? कि अगर माले कि यहां पर तीन कि सी एच ओग्रूप अटेश होते हैं तो फिर क्या होता है ट्राइब कर्बल्डिहाइड अब माली कि यह ऐसा होता यह सी एच टू और फिर सी एच अब यह ग्रूप जो हो डारेक्टली अटेश नहीं है तो फिर क्या होगा फिर अब इनको नंबर दिया जाएगा वान टू ट्री फॉर फाइब है है जो से के चेंग हमारी ये होजाई गवी है टि aja है तो यह हमारा बॉनेदा सब्स्ट्रूंड गरूप जो तो तुट्री नंबर के है तो लिखा जाएगा फी है कि इस फ़ॉर माईल को अब सारी है ते उन्हें फॉर माईल ही है कि अबिलिय। 해도ॉय में धाई फिर यह तो हमारा क्या होगा अब वर्डूट के त्रिक पांच का रवन कर रहा है तो आएका पैंट सिंगल बॉंड है जो आएका इन और वन और फाइट पे अल है तो वन कमा फाइट तो यह हमारा रूल लंबर शिक्स हो गया तो आयोपी सी नॉमन क्लेचर के जो रूल लंब और 789 और 10 थे उनको हमने जो रूल 126 बताए थे तो रूल 126 में हमने समाहित कर दिया तो आपको याद करने के लिए अब जो है वो रूल होगा एक कम अब हम आयोपी सी नेमिंग की जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही हमारा कॉंसेप्ट जो है वो स्ट्रॉंग होगा तो आएए अब हम आयो पी सी नेमिंग की टेक्टिस हमारे पास पहला कारवन कंबोंट है इस कारवन कंबोंड की हमने हमें करने एकर चैलियर पिषिश नेमिंग का जो पहला रूल है जो first रूल है वो क्या चलता है select the longest कारवहन चेन longest carbon chain का selection करना यह पहला दूल है तो जब भी आप longest carbon chain का selection करने जाएं तो यह insert कर लें कि आपकी chain जो है वो fully expanded hat नहीं है जैसे यहाँ पे C2H5 दो carbon एक साथ लिखे होगे हैं तो इनको हमें क्या करना है इनको break करके लिखना है इसके बाद ही longest carbon chain का selection होगा तो चलो यह जो C2H5 है इनको break करके लिखते हैं इसके बाद longest carbon chain का selection करेंगे तो यह है हमारा CH3 bond CH double bond C single bond CH3 C2H5 लिखा जाएगा CH2 bond CH3 अब हमें longest carbon chain का selection करना है तो देखो तो आप 1,2,3,4,5 5 carbon है 1,2,3,4,4 carbon है अब numbering जो है वो हम कहां से देंगे तो numbering जो है हम उस terminal से देंगे जिस terminal से main function पास में हो तो यार यहां पर तो main function ग्रुप दिखाएदी देगा है के बल आपका यह ग्रुप दिखाएदी देगा है के बल आपका यह ग्रुप चलूब नजार आ रहा है लेकिन यह तो हमारा substitute है यह हमारा mean function group नहीं है, यह तो substitute group है क्यों? क्योंकि जो मिठाइल group की position हमारी जो priority table है यह priority table है, उसमें 18 number पे है, जो कि सबसे नीचे है और यह blue line के नीचे भी आता है, इस कारण की जीवन में mean function group नहीं बन सकता यह substitute ही है तो इस carbon compound में mean function group तो absent है तो फिर हम क्या करेंगे? फिर हम उस end से numbering करेंगे चिस end से substitute पास में पढ़ता हो तो देखो चरब 1, 2, 3, 3 पे मिठाइल group पढ़ रहा है और second पे double one पढ़ रहा है यहाँ पे हम बात करें, 1, 2, 3, 3 पे मिठाइल group पढ़ रहा है तो हम को किस terminal से numbering करनी है? हम को इस terminal से numbering कर रही है क्यों? क्योंकि यहाँ पे second पे आपको double one पढ़ेगा और third पे मिठाइल group पढ़ेगा और यहाँ से करो के, तो third पे मिठाइल group पढ़ रहा है और third पे double one पढ़ रहा है तो हम इस terminal से numbering को start करेंगे तो यह carbon इसको number मिलेगा one, इसको two, इसको three, इसको four और इसको five तो यह order है, इस order में हमें IPC naming करनी है तो सबसे पहले लिखा जाएगा substitute group, तो substitute group कौन है मारा, मिठाइल group है, तो कितने number पे है, third number पे है, तो लिखा जाएगा, three थ्री मिठाइल, substitute होने के बाद फिर principal chain लिखी जाएगी, तो यह हमारी principal chain हो गए, पीसी का मतलब principal chain है, कितने carbon के चेन है, five carbon के चेन है, तो five carbon के लिए हम use करते है, pent, तो principal चेन होई, फिर इसके बाद वो अगला पी आएगा, अगला पी क्या बताता है, primary suffix को बताता है, तो यह जो carbon chain है, इस carbon chain में double bond है, तो double bond के लिए primary suffix आता है, in, तो कितने carbon पर double bond है, second carbon पर double bond है, तो लिखा जाएगा 2E, तो ये हमारी naming हो गई, 3-methyped-2E, इसके बाद ये second carbon compound है, इस carbon compound की हमें डेमिन करने है, तो हमारा पहला दूरी का है, select the longest carbon chain, तो longest carbon chain का selection करना, तो जब भी आप longest carbon chain का selection करने जाएं, आप ये check कर लें, कि आपका carbon compound proper way में arrange है के नहीं है, अगर नहीं है, तो उसको हम proper way में arrange करेंगे, जैसे यहां पे cs3 2 times है, और यहां भी cs3 2 times है, तो इनको हम proper way में arrange करेंगे इसके बाद हम longest carbon chain का selection करेंगे और फिर हम IOPC layman करेंगे तो सबसे पहले हम इनको proper way में arrange करेंगे तो ये CH है और ये CH है इस CH से दो CS3 attached है तो एक CS3 हमने ये लगा दिया और एक CS3 हमने ये लगा दिया इस CS3 से भी 2 CS3 attached है तो एक CS3 हमने ये लगा दिया और एक CS3 हमने लगा दिया ऐसा क्यों कि ये 2 CS3 इस carbon से आए क्योंकि हर carbon की 4 bonding होती है तो हर carbon को 4 bond complete करने होते हैं अगर 4 bond complete नहीं किये तो इसका मतलब है आपका structure wrong है समय करना की हिर से इसराई इस जूसरा कि रहे है आप 11 स उन में खालाएं कि स'llकर अ क्योंकि क्योंगयन से अलबताई इस छारवा रिटिकल ये जा अजिन भी करने चाहिए nar ने तो इसंद आर् चाहिए बनाता है, four bond बनाता है, तो हर carbon की four bonding complete होनी चाहिए, तब ही आपका structure जो हो प्रॉपर होगा, नहीं तो नहीं होगा, अब हमें क्या करना है, longest carbon chain का selection करना है, तो carbon chain आपकी longest यही दिखाए देरिया, one, two, three, four, तो बस longest carbon chain का selection कर लो, यह हमारी longest carbon chain हो गए, अब क्या करना है, इसके बाद हमें carbon chain की numbering कर लिए, तो numbering हम उस terminal से start करेंगे, जहां से main function group nearest हो, main function group pass में हो, तो यहां पर इस compound में main function group तो ही नहीं, यहां पर हमको दो CS3 group दिखाए दे रहे हैं, लेकिन यह दो CS3 main function group तो नहीं है, क्यों, main function क्यों नहीं है, क्यों, क्योंकि जो हमारी यह priority table है, इस priority table में CS3 जो है, वो 18 number पे आता है, जो कि blue line से नीचे है, तो यह जीवन में कभी main function group नह हमारे क्या है, यह हमारे substitute group है, अब आप कहोगे, कि सर यह जो CS3 group है, यह substitute क्यों नहीं है, तो उसका reason यह है, क्यों, क्योंकि यह chain में हमने सामिल कर लिए इनको, तो यह principal chain की member है, और इनको क्या करेंगे, हम number allot करेंगे, तो जिन carbon को आप number allot करतो, वो कभी substitute नहीं होंके, तो नमरी का कहा से करेंगे, तो जिधर से substitute group pass में हो, तो external से second पर मिठाल पढ़ रहा है, external से second पर मिठाल पढ़ आई, तो फिर आप कहीं से भी कर सकते हो, नमरे, तो चलो external से कर देखेंगे हैं, one, two, three and four, अब हमारा order जो है, IOPC naming का यह है, SPPN, तो सबसे पहले हम substitute group लेखेंगे, तो यहां पर दो CSC group कैसे हैं, एक जैसे हैं, अगर दो substitute group सेम हैं, तो उनको एक साथ ही लिखा जाएगा, क्यों, क्योंकि IOPC naming जो है, एक गंजूस आदमी ने दी थी, जो बहुत बड़ा गंजूस है, उस आदमी ने सजिस्ट किया, कि IOPC naming कैसे कर रही है, तो अगर आप इनको अलग अलग लिखोगें, तो आपका इंक जागा खर्च होगा, वो कैसे, वो अभी बतावे हैं, तो सबसे पहले इसकी प्रॉपर ने भी करते हैं, तो second पे मिथाई लूप है, और third पे मिथाई लूप है, तो हम इसको लिखेंगे, two comma three di-methy, two comma three dimethy, फिर substitute हो गया, इसके बाद 3이가 है, कितने करबन की चैन है, four carbon की चैन है, तो 4 carbon के लिए आता है but फिर primary suffix आएगा तो सारे chain के carbon जो है वो single bond के से बंजे हो गए है तो इसके लिए suffix use करते हम in फिर am main function को पिसमें absent है तो हमारा name जो है वो गजाएगा 2,3 dilimethyl butane अब देखो ज़रा दो numeric के बीच कॉम आएगा एक numeric और alphabet के बीच dash लगाना होगा ये naming का तरीका होता है तो चुकि IPC name जो है एक कंजूस आदमी की देन है उसके rule जो है कंजूस आदमी ने suggest किये तो कंजूस आदमी क्या करता है जब लेने की बारी आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लेना चाहता है आपकी naming ऐसे करते है 2-methyl 3-methyl butene तो क्या हो रहा है यहाँ पर ink ज़्यादा खर्च हो रही है क्यों क्योंकि यहाँ पर methyl जो है वो लिखा जा रहा है extra तो ink का खर्चा बचाने के लिए मजू साथ में कहता है कि अगर आपके group same है तो उनको एक साथ लिखना है तो हमारे इस compound की naming क्या होगी तू कॉमा त्री टाइंटा butene इसके बाद हमारा यह थर्ड carbon compound है इस carbon compound के हमें naming करने है तो सबसे पहला रूल क्या है select the longest carbon chain तो longest carbon chain तो हमारी यह नज़र आ रही है state chain तो हमने इस carbon chain का क्या करने है selection कर दिया अब मैं क्या करना है इस carbon chain की numbering करनी है तो numbering हम उस terminal से start करते हैं जिस terminal से main function ग्रूप पास में हो लेकिन इस carbon में main function group तो नज़र ही नहीं आ क्यों क्यों क्योंकि यतने भी हमको group नज़र आ रहे हैं एक group हमको यह नज़र आ रहा है एक यह नज़र आ रहा है यह नज़र आ रहा है यह तो substitute group है क्यों क्योंकि इनकी position priority table में एक 10th number पे है जो कि blue line से नीचे है तो यह कभी भी जीवन में main function group नहीं बन सकते हैं यह substitute ही बना रहेगा substitute की तरह ही काम करेगा तो फिर हम carbon chain की number कहां से करते हैं उस terminal से start करेंगे जहां से substitute पास हो कब main function group absent हो तब तो substitute second carbon पे है और यहां पे second carbon पे है अब कि standard से start करें इससे कि इससे और चुकि IOPC नेविल जो है कंजू साथमी की देर है तो आमने क्या बताए तो कंजू साथमी क्या रखता है जादा से जादा लेना चाहता है और कम से कम देना चाहता है अगर वो यहां से numbering करेगा तो होगा one two three four तो second carbon पे methyl group है और four carbon पे और फॉर नंबर पे दो मिधयल group मिल रहे है जबकि यहां पर second carbon पे एक methyl group मिल रहे हो तो क्या करेज़़़ तो वो कैसे करेगा क्यों क्योंकि second carbon पे दो नुम्बर carbon पे दो मिध्याली पोप मिल रहे हैं तो उसने नमबर एलोट किया कम ये पहला कार्वन है ये झेट कार्वन है ये थोड ये फूर और तो लोइस नमबर पे उसको ज़्यादा से ज्यादा ग्रुप मिल रहे हैं इस कारण उसका चेंड सेलेक्शन ऐसा होगा कम नंबर देने पर ज्यादा का फाइदा इसको हम बोलते हैं यह जो रूल होता है लोईस्ट सेट ओफ लोकेंट क्या होते हैं लोईस्ट सैट ओफ लोकेंट तो बस अब हम इस कंपॉंड की नेमिक पर गएगे तो चुकि यह मिठाई रूप कैसे हैं सेम है तो इनको एक साथ ही लिखा जाए तो इनकी पोजिशन कहा कहां पर है है को अटो सदेक्ट चाहिए तो तू कॉमा तू सेकंट कायब दो मिठाईल गोप है इसके टू कॉमा टू और यह फूर्थ पर पर उनके को मफूर से को टोटल मिठाई कि ने थी तो आई जट ट्राइक ंप निद्टाइक सब्सुट्र लिखने के बाद प्रिंसिपल चेन तो कितने कार्वन है तो लिखा जाएगा पैंट फिर प्राइमरी सफिक्स तो चेन की कार्वन जो है वो सिंगर बॉंडट है तो आएगा इन इसको बाद में फंक्सन पुफ तो में फंक्संड पूक तो यहां पर है तो हमारा इस कमपाउंड की नेमिंग जो हुम्आ और हुआएं नेमिन कर रही है तो हमारा पहला दूर्व कि है Select the longest carbon chain तो जब भी आप carbon chain का selection करने जाएं तो ये ensure कर लें कि आपका carbon compound expanded form में लिखा हुआ के नहीं लिखा है अगर expanded form में नहीं लिखा है तो उस carbon compound का हम expansion करेंगे इसके बाद ही longest carbon chain का selection किया जाएगा तो देखो यहां पर इस carbon compound है C3H7 तेन कारवण एक साथ लिखे होगे हैं तो इनका हम क्या करेंगे expansion करेंगे इनको हम break करके लिखेंगे इसके बाद कारवण चेनका selection होगा तो लिखते हैं तो यह बनेगा हमारा CH3 CH यह CHO है C3H7 ऐसा लिखा जाटा CH2 CH2 CH3 तो तीन carbon होगा है और hydrogen कितने होगा है 7 अब हमें क्या करना है longest carbon chain का selection करना है तो longest carbon chain तो आपकी यह दिखाए तरी 1,2,3,4,5 यह भी हो सकती है 1,2,3,4,5 तो हम यह वाले चेंड लेंगे यह वाले चेंड नहीं ले रहे हैं इसका क्या है क्योंकि आपका CHO यह main functional group है और main functional group को chain में सामिल करना ही करना है यह rule है आप उस carbon chain का selection करें जिस carbon chain में main functional group include है तो हमारी chain जो है यह वाली होगी अब इस carbon chain को number दिले जाएगा तो carbon chain की number हम उस terminal से करते हैं जहां से main function group nearest है तो CHO तो हमारा क्या है यह हमारा MMG है में functional group है वाई यह अपना और यह मिठाइल ग्रूप आपका क्या है यह तो आपका सास्टूपेंट group है और अगर main function group में carbon है तो उस carbon को number allot किया जाएगा और वो chain का सदस से कहलाएगा तो चलो इसको number कर देते हैं तो यह one हो गया यह two, यह three, यह four और यह five तो हमारी यह five carbon की chain है तो आयूपी से नेमिंग जो है हमें इस order में लिखनी है sppm तो s का मतला होता है substitute group तो substitute तो हमारे पास एक ही है प्राइब कार्बन के लिए हम यूज करते हैं paint फिर प्राइमरी सफिक्स लिखा जाएगा तो यहां पे carbon जो है वो singly wanted है तो single bond के लिए हम यूज करते हैं इन तो हमारा primary suffix हो जाएगा इन इसके बाद आएगा main function group तो main function group है CHO तो main function group है इसका suffix name हम यूज करते हैं तो देखते हैं यह जो हमारी priority table है और CHO आ रहा है नाइन नंबर पे तो नाइन नंबर पे इसका suffix name है अल तो लिखा जाएगा अल और हम बता चुके हैं कि अगर main function group a i o u मतलब आपका main functional group जो है वो start होता a से i से o से and u से तब क्या होगा तब जो आपका primary suffix है उसका terminal e erase करना होगा आपको उसके terminal e को drop करना होगा उसको खत्रन करना होगा तो अल जो है इसे start हो रहा है इसलिए इन का इजो है वो इरेज करना होगा उसको हटाना होगा उसको eliminate करना होगा तो हमने कर दिया तो हमारे इस compound की नेमिंग होगी 2-methal-pentane-al इसके बाद हमें 5th number and 6th number की carbon compound की IPC naming करनी है तो पहला रूम select the longest carbon chain तो longest carbon chain का selection करेंगे तो longest carbon chain हम को यली नज़र आ रही है तो longest carbon chain हम ऐसे ले लेंगे आप चाहों तो longest carbon chain ऐसे भी ले सकते हो लेकिन cv chain लेना ज्यादा उत्तम है फिर हमें numbering करनी है कि यहां से start करें कि यहां से start करें क्यों क्योंकि यहां से second carbon पर iodine पढ़ता है और यहां पर second carbon पर methyl पढ़ता है तो आप हज़गे चक्कर में कि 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 स्ट्रमिल से numbering start करें तो IOPAC suggest करता है कि अगर दो subsequent group same position पर आ रहे हैं carbon chain पर तो हम उस terminal से numbering start करेंगे जो alphabet में पहले आ रहा है तो जो substitute group alphabet में पहले आएगा उस terminal से numbering start करेंगे तो iodo i से start हो रहा है methyl M से start हो रहा है तो alphabet में i पहले आता है तो इस terminal से जो है वो numbering start करेंगे one two three and four तो सबसे पहले हम करेंगे substitute group लिखेंगे substitute group लिखा यह iodo i और methyl M तो क्योंकि यहां पर दो substitute group है तो alphabetic order में लिखेंगे तो iodine पहले लिखा जाएगा तो two iodo फिल लिखा जाएगा three मिठाई सब्सुटेंट लिखने के बाद principal change कित्ती कर्वन की चीन है फोर कर्वन की चीन है तो लिखा जाएगा but four carbon के लिए but आता है फिर टाइमरी suffix carbon change जो है singly bonded है तो जहां पर आएगा in आप जो है वो कहलाता है main function group तो इस compound में को एपसेंट है तो हमारे इस compound की नेमिंग होगी two iodo three methyl butane अब इस वाले compound के हमने क्या दिया methyl को OH से replace करा दिया तो longest carbon chain का हमें selection करना है तो longest carbon chain तो हमारी यही नसर आ रही है और कोई option है नहीं आपके पास है तो numbering किस टर्मिशन से start करेंगे जिस टर्मिशन से main function पास में हो तो हमारा main function group है आयोटी हमारा substitute group है तो यह तो हमारा बनेगा substitute group और यह हमारा बनेगा main functional group तो carbon chain को number कहां से दिया जाएगा जिस टर्मिशन से main function पास में हो तो इस टर्मिशन से main function पास में पढ़ रहा है इसलिए numbering जो है वो हम यहां से start करेंगे one two three and four तो आयोपीसी नेमिंग करनी है इस compound की तो order हमारा यही होगा sppm तो सबसे पहले substitute लिखा जाएगा तो three number पे iodo है तो three iodo लिखा जाएगा फिर substitute होने के बाद principle chain आएगी four carbon की chain है तो लिखा जाएगा but सारे carbon singly wanted है तो लिखा जाएगा in तो primary suffix हमारा होगा in main function group जो है oh है और oh जो है priority table में यह priority table है कहा प्यारा है यह eleven number पर पढ़ता है और main function group का जो है वो suffix name लिखा जाता है तो suffix name क्या है alcohol का all है तो लिखा जाएगा all तो कितने carbon पे जोड़ा है oh second carbon पे तो वो हमें mention करना पढ़ेगा तो और रूल क्या है कि अगर main functional group mfg start होता है किससे इसे आई से और से और से एंडिक्यू से तो हमें क्या करना पड़ेगा जो primary suffix का इह है टर्मिनल इह है उसे एरेज करना पड़ेगा तो हम एरेज करते हैं तो हमारी तो हमारी यह होगी पर एक ही निजल आ रही है तो यह हमारी longest carbon chain होगी अब आपको होगे सर यह वाले chain क्योंने लिए longest carbon क्यों क्योंकि यह हमारा main function रोप है और इसमें carbon present है इस कारण यह तो chain में सामिल किया ही जाएगा तो longest carbon chain सेलेक्ट करने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा हमें numbering करने पड़ेगी तो numbering हम उस terminal से start करेंगे जहां से हमारा main function रोप पास में हो तो यहां पर देखो OH function रोप है यह NH2 है यह BR है यह CL है यह methyl है और यह COOH है तो main function रोप तो यहां पर COOH है और बाकि आपकी सुप्श्रूटेयन है यह सब्शूटेयन ही जो यह सब्सूटेयन है तो कार्वन का अब्से सी ज्यॉधा मील front नहीं हो सकता है अब हम आपको एक कहानी सोनाते हैं एत बच्चा है का उसका नाम पिंटू है अब पिंटू का बर्डे होगा और पिंटू के बर्डे में जो सहर के विधायक जी है वो बिल बुलाई चले आए अब बिल बुलाई चले आए तो घरवालों को बहुत प्रसन्द आभी बहुत खुशी होई तो घरवालों का सारा फोकस जो है किसकी तरफ लग जया विधायक जी की तरफ तो अगर चाय दी जाएगी तो सबसे पहले किसको दी जाएगी विधायक जी को अगर समों से खिलाए जाएगी तो सबसे पहले किसको विधायक जी को और इसके बाद क्या हुआ कि जो हमारे मुख मंत्री जी है माननिये सिवराथ सिंग चौहान जी उनको पता चला कि पिंटु का वर्टे है तो भो भी बिल बुलाए चलिए आए तो अब पिंटु के घरवालों का जो अटेंजन है वो किस की तरफ हो जाएगा? मुख मंत्री जी की तरफ तो चाय अगर सर्व की जाएगी तो किसको सबसर पहरे दी जाएगी? मुख मंत्री जी को समोसे अगर दी जाएगे तो किसको दी जाएगे? मुख मंत्री जी को इसके बार क्या होगा? कि हमारे जो प्राइम निश्टर हैं मोदी साहब उनको पता जल गया कि पिंटू गबर्डे है तो भो भी बिल बुलाएते ले आए तो आप घरबारों कार्टेंसर किसकी तरफ हो जाएगा पी-एम साहब की तरफ 270 जाय ćा भी तो सबसे पहले किसको दी जाएगी मुदी जी को सम्हों से खिलाया जाएगी तो सबसे पहले किसको खलाया जाएगे मुदी एक तो यह तो लुख वंप्रम Critcor म加ी तो प्लशन डूप्र की यह को αυτी है कि यहां पर हमें देखा कि 123456 फंक्सन पूप में सबसे टॉप पे कौन आ रहा है तो सबसे टॉप पे यह आ तो यह हमारे क्या हो गए मोडी जी हो गए बाकि कोई मुखमंत जी है कोई बिधायर जी है कोई जिले के कलेक्टर हैं कुछ भी कि तो हमको एक गूप सर्च करना है जो में तो यह किनो एक करेंगे इस टेविल की सप्प 13 होगा है 8 गूप करके रखाना हो है प्राइस बीडियो देखे तो आपको सब कुछ समझ में आजाए दार है है और उस बीडियो में इस टेविल का लड़ंुक्न है वह मताया है कि इस्कों में कैसे याद रखना। हमको पता चलिता कि ऐसे हमारा में क्रुप ह 보면 तो नमबर जो है वह यहीं से स्टाट होगा क्यों क्योंकि स्पीज में ही कारवां आप absolute की हुए कर्वां यह बाइड है कर से स्पार होंगा के है सिर्ट ही कर सत भी पें exactement और आलफाबेटिक आडर पर लिखा जाए गा तो ह्को तो है इसके पहले तो हमने ऑल बोला था तो जो सब्सिट्ट्रेट प्रिफिक्स नेम लिखे जाते हैं और अध्यातों हमारा सेट लिए तो सब्सिक्सनिन कावाई गा। जब हमारा को में फंक्शन की तरह बहें करेंगा तब आएका सफिक्स नेगा तो सब्सट्रिट्रक के हम क्या करते हैं प्रीफिक्स नेम लिखते हैं तो अल्फबेटिक और में रिखा जाएगा तो ही तो इसी अडर में हम लेखेंगे है तो सबसे पहले हम लेखेंगे थ्ली अमीनो ऑ करा सिर्ष इसके बार अगे थो थो तो जलिफा जाएगा कि इने जुख टोन सिर्डा जाएगा किलोक्रो किस पोजीशनव पर श्रकेंट कार्मार तो तो 2 keylorum अ है फिर लिखा जाएगा और च हाई टॉकसी किस पोजीशन पर फोर पोजीशन पर तो फोर हाई ट्रॉक्सी तो लिखा जाए में थाई किस पोजीशन पर टूपोजीशन पर है तो तो लिखा जायगा प्ञेंट कि अ फिर फिर प्राइमरी सपिक्स आयगा वर सारे करवाण सिंग्ली बॉंडडें तो प्राइमरी सफिक्स आपका होगा इन इसके बाद मेन फांग्सन और मेन फांग्सन गुप का सब सेक्स दिखते हैं तो सी ओ ओ आएका तो रहें दो और हम बता चुके हैं कि अगर आपका मेल फॉंक्शनल ग्रूप एम एफ जी जो है वो स्टार्ट होता है किसे ए से आई से ओ से एंड यू से तब क्या होगा तब हमको तो जो हमारा प्राइमरी सफिक्स है उसका टर्मिनल ई एरेज करना होगा तो एन का ई जो है वो हम एरेज करते ही इसके बाद जो है एर्थ नम्बर कंपॉंड की नेमिंग करनी है जो हमारा C6H5 है उसको आप ऐसे लिख सकते हो एक बैल लिंग की लिंग बनाई और बीच में ब के जोले को हम ऐसे भी बता सकते हैं गोली की जिले हम क्या कर सकते हैं अल्टर्नेंट में डबल बोन लगा सकते हैं अगर आपने एक डबल भॉन यहां सब्सक्राइब आई अधर पर तीसरे डबल पॉन पालए डाउसा exhibits कर सकते हो यहह इ jurisdiction क्योंडम एपक factor है इसका मतलब है क कि डबर बॉण्ट के रोते सब बताता है कि डबर बॉंट के रोटेशन को बताता है तो यह मथो है इस यहां पर क्या करना है इस कंपोर की निमिंग करने तो सबसे पहले लांगे इस का दाइन हमारी यह हुँ है जुकि तो एच जो है वह हमारा कोई फॉवंक्शन पर नहीं है तो इस कारिबन का सदस्य है आ समस्यकर और जा सबस्क्राइब है बस और यहादा फ्रीग करना बंधी इसन द्र तरीड है कि यह क्योंकि इस carbon पर double one pass में पढ़ रहा है और C6 H5 हमारा क्या होता है यह substitute क्लोग कराता है यह main function रूट नहीं हो तर substitute क्लोग कराता है तो आप हम naming start करेंगे तो सबसे पहले substitute लिखा जाएगा तो लिखा जाएगा three फिनाई है शी से क्या फिनाई फिर इसके बाद principle चेंग कितने कार्बन की चेंग है फोर कार्बन की तो लिखा जाएगा ब्यूट फिर primary suffix carbon chain में double bond है तो आएगा यह mean function रूप absent है तो थी फिनाई beauty इन इसका नाम होगा इसके बाद हमारा यह nine number का और 10 नंबर का carbon compound है जिसकी हमें कर दी है तो सबसे पहला रूज होता है तो हम लॉंगिस्ट कार्बन चेंग का सेलेक्शन करेंगे यह हमारी लॉंगिस्ट कार्बन चेंग होगी इस में कर्बॉकसिलिक ऐसे यह तो हमारा main function रूज होगा और यह अमाईट ग्रूप है यह हमारा substitute धिलाएगा ऐसा क्यों क्यों कि यह जो हमारी priority table है priority table में कर्बॉकसिलिक acid को पहली position मिली है और amide को six number की position मिली है तो priority table में जो ऊपर रहेगा जिसको ऊपर का इस्थन मिलेगा वो तो हमारा main function लोग कहाएगा और ये हमारा substitute कहाएगा तो सबसे पहले हम substitute लखेंगे तो इसको हम बोलते है कार्वेमाई या फिर एमाई दो है तो यह जो है सी डबल ओन ओ है में हमारा कौन सा ग्रुप कहलाता है और इसका प्रिफिक्स नीम होता है कि अमाई दो या कार्वेमाई तो आप या तो अमाई दो लोगो या फिर कार्वेमाई लोगो जो भी आपके इच्छाओ वो लेको तो नम्बरी करेंगे हम नम्बरी किली से देना पड़ेगा वान टू थ्री फोर एंड ये फाइब तो थर्ड नम्बर पे है तो थ्री कार्वेमाई सब्सक्राइब होने के बाद ट्रिंस्पल चेन आएगी तो फाइब नम्बर की चेन है तो आएगा पैंट फिर प्राइमरी सब्सक्राइब यहां पर डबल बन न जरा रहा है तो आएगा इन तो कितने नम्बर पे थर्ड नम्बर पर डबल बांड है तो आएगा थी एन और मेंन फंक्सन को कोईक ऐसे है तो आएगा वन वालेखनी की जरुफत नहीं है वैसे कोईक और हम यह आपको बता चुक्ते हैं कि अगर आपका मेन फांक्शन को ए आई ओ यू से स्टार्ट होता है तो प्राइमरी सफिक्स का टर्मिनल यी एरेज करना होगा तो एरेज कर दिना तो थी कार्विमॉयल पैंट थी इन वन वेट ऐसे इसको आप ऐसे लिख सकते हों अब हमारा टेंथ नंबर का कंपाउंड है तो लॉंगेस्ट कार्वन चेन हमारी यह हो गए क्यों यह चेन में सामल क्यों ने किया यह वाला कार्वन क्योंकि आउक्शन ने चेन को क्या कर दिया ब्रेक कर दिया और यह जो गुरुक दिखाए दे रहा है वह ऐसा नजर आर है कि आख और आ यह हमारा कॉन सा यह हमारा कि एथर है यह हमारा इथर भूप है तो देख नुद्ध और यह एलकाइल पर कर्णेट है और यह तो इसका नंबर होगा वाल यह हमारा substitute बनेगा और यह भी हमारा substitute बनेगा क्यों क्योंकि प्राइवटी टेबल में एथर जो है वो 14 नमबर पे आता है और आपका किलोरीन जो है वो 16 नमबर पे आ रहा है और दोनों ही blue line के नीचे हैं इसका मतलब है यह जीवर में कभी भी main function को नहीं बन सकते कौई कि यह हमें सब्थ्यृत की तरह quicker करें दों यह ग्याद कर दो thereby कहलेας काओ का मिथा और इस a 제가 अद्ध चैन घ्र तो लिखेंगे तो कि व्यादी पहले आएहा दो लिखा जाहेगा वन लो वन विठोक्सी और ट्रेंस्पल चेन क्या होगी एक कार्बन की चेन है तो आएगा मेथ और एलकेन का मेंबर है क्योंकि कार्बन ने चारबॉन कंप्टिट किया हुआ है तो यह एन आएगा मिथेन तो इसका नाम हो जागा वन क्लोरो वन मेथाक्सी मिथेन तो यह प्रवाचिंग दिस वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगा तो अपर आपने हमारे चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अपने जिसको सब्सक्राइब करें थेंक यूबन सगिन फॉर वाचिंग हमारे पास यह पहला एंड दूसरा कारबन कंपांउंड है गये जिसकी हमें आयॉबिसेी नेविंग करनी है तो यह जा यह अधे अलते कि यह की जो है w है यह जिए वह ऑन्सामिल क्लिस्ट क्यों क्योंकि आप्शया चेन को ब्रेक कर दया और अब आप यहां देखो हो यह सी डबल बॉंड ओ ओ और यह हैं तो जब ऐसा हो और सी डबल बॉंड ओ ओ ओ और तो यह जो चीज होती है कि इसको हम बोलते हैं एस्टर और यह जो चीज है सी डबल बॉंड ओ यह और यह यह कहला कि हमाने की टॉन तो प्राइवर्टी टेवल में हैं यहार प्राइवर्टी टेवल है एस्टर फोल नमबर पे हैं और की टॉन हमारा का πत स्चनमबर पे हैं तो ऐस्टर पहले आएगा और कीटोन बाद में आएगा तो यह तो हमारा क्या बने का कीटोन त्छा की टोन काकि अपव में संट का अंडिक है कट अच टो बस नंब्रत कि लिगें है नंब्रत क मारत करें के जहां से में फंक्शन पास में हों और में फंक्शन फंक्शन रोक अस्टर है तो यह यह का Reương को खाए पहले लिखा जाता है तो हम लेखने लिए इसके पास शुट्टेन्ट आएगा कितने कार्वन पे हैं तो टीटो या आप इसको ऑग्जो भी कर सकते हो कितने कार्वन की चेन हैं तो आएगा प्रॉप सिंगल बोंडेड है तो आएगा इन मुल्म के आजिए तो यह सबसे बात में आएगा और इसका सफिक्स नेम लिखा auta है तो और हम आपको यह पहले बता चल कि हैं पहले वीडियू में कि में अगर मेन विक्री ए lose ह को होता है तो जो आपका प्राइमरी सफिक्स है उसका टर्मिनल यी एरेज करना पड़ता है तो यह टर्मिनल यी जो है हम इसको एरेज करते हैं इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो इथाई टू ऑउक्जो कीटों को हम क्या रोते हैं औउक्जो ही बोलते हैं तो इसका प्रीफिक्स निए औउक्जो होगा क्यों क्योंकि यह सब्सिटुंट प्रिंश्पल चेन आएगी तो कितने करवन के चेन है तो आएड़ा प्रॉप तैमनी सफिक्स आएगा तो यह आएगा एन इस तल कोश सफिक्स में क्या पहते हैं? ओएट तो यह वेट आएगा और टर्मिनल यह हमें क्या करना पड़ेगा? Eris करना पड़ेगा किसका? Primary Suffices का Eris कि जा आब इसके बाद यह सेकंड कमपांड है इस कमपांड के हमें कर ली है तो पहला रूम से नमबर स्टाड करें कि यो कि डबल Bound पास्मा हैं तो फाइस है यह इसेख्स और यह सब कर यह हमारा सब्स्ट्ट करा जांकद क्यों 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 जीन कारवण कोномर नहीं किया जाता वो सब्स्टूट कर राते हैं और इनको एक साथ ही लिखा जाएगा तो अब देखो तो यह एल्कीन का मेंबर है किसका एल्कीन का जब एल्कीन से एक हाईट्रोजन कम कर दो तो यह आएगा च बॉंड डबल पॉंड एक हाईट्रोजन कम कर दिया तो एल्कीन का हम किसमें कि थि इक होजाएगा एल्की नाई कि एकमें इसका नाम क्या होगा यह हों है तो यह होजाएगा है किम भी होचा तो यह वह यह पड़ा जाएगा फोर्च नमबर लगाया विरत नाई लिखने के बाद क्या होगा फीं का मतलब होता है ठीपल च grasp spreading किंग सेवन क mot है तो सेवन कारें यह हम ép कि लिखते हैं पिर प्राइमरी सफिक्स तो यहां डबलबॉंड है और यहां पर Workshop से ट्रीबलॉन है तो द ИН किस को पहले लिखा जाएगा डबल ऑन को क्यों कि ये टवन ये πंट उसनी से स्टार्ट होता ऐन हमि त Вас ये काihi मिलिखा जाएगा है तो है इन सिर्श Yes ये और फाइब कि आईन, Ön, mean function to piece, में absent है, तो अगर double bond और triple bond साथ में हैं, आपका principle chain में, तो double bond पहले दिखा जाता है, triple bond बार में लिखा जाता है, और एक चीज जात रखना कि, In का E जो है, उसको erase करना पड़ता, ये लून है, तो erase कर दे, तो 4-Athenyl-Hept-Ein, 5-Ain, यह उसकी naming हो गए, यह हमारा 3rd number का and 4th number का carbon compound है, इन carbon compound की हमें naming करने हैं, तो पहला रूल क्या होता है, Select the longest carbon chain, तो longest carbon chain का selection करेंगे, यह हमारी longest carbon chain होगी, अब carbon chain को number देना है, तो number उस terminal से start करेंगे, जहां से main function group pass में हो, तो हमारे पास तो function group हमको यह दिखाईते रहे हैं, एक तो यह और एक यह, NO2 and NH2, तो देखो जड़ा, NO2 जो है, यह priority table में 37 नमबर पे है, और आपका amount जो है, NH2 जो है, यह 13 नमबर पे है, और 13 नमबर जो है, वो blue line से उपर है, इसका मतलब है, यह तो function group होगा, और NO2 substitute होगा, blue line की नीचे वाले, कभी भी main function group नहीं होते, main function group blue line की उपर वाले बन सकते है, तो यह हमारा क्या हो जाएगा, MFG हो जाएगा, main function group है, और यह हमारा substitute group हो जाएगा, तो IOPC naming इस order में करते हैं, SPPM, substitute, फिर principal chain, फिर primary suffix, फिर main function group होगा, function group, तो अब हम क्या करते हैं, carbon chip को number देते हैं, तो numbering कहां से कर नहीं है, जहां से main function group nearest हो, तो इस terminal से main function group second carbon के फोड़ रहा है, तो numbering हम यहीं से start करेंगे, one, two, three and four, number करने के बाद हम IPC naming करेंगे, और IPC naming का order होता है, जी, SPPM, S मतलब substitute group, P, principal chain, अगला P, primary suffix, और M जो है, वो main function group है, तो लिखा जाएगा, subsequent, three number पे है, तो लिखा जाएगा, three, nitro, फिर principal chain आएगी, कितने carbon की chain है, four carbon की chain है, तो लिखा जाएगा, but, four carbon के लिए, ब्यूट लिखा जाता है, primary suffix, सारे carbon जो है, single bonded है, तो single bond के लिए हम in use करते हैं, तो primary suffix होगा, in, और इसके बाद main function पो पाएगा, and is two, इसका suffix name क्या होगा, amine, तो कितने पे amine है, two पे amine है, तो two, amine, तो ये two amine लिखा, हम ये बता चुके हैं, कि अगर आपका main functional group, जो है, a, i, o, and u से start होता है, तो, जो आपका primary suffix है, उसका e हमको erase करना होता है, तो ये erase कर देंगे, कर दो भाई erase, उसको cut कर देंगे, ताकि आपको rule जो है, वो याद रहे, तो three nitro butane, two amine, अब हमने क्या लिया, ये NH2 था, एक hydrogen हटाया, और यहां पर हमने मिठाई तो attach कर दिया, तो अब हमारी IOPC naming, जो है, वो क्या होगी, तो longest carbon chain का selection, ये आपका काम है, तो ये कर दिया हमने, numbering ऐसे होगी, one, two, three, and ये फोर, सबसे पहले ये N मिठाई लिखा जाएगा, तो N मिठाई, फिर लिखा जाएगा, three nitro, चार carbon के chain है तो लिखा जाएगा, but, single bond है, तो in, और एन इस को क्या बहुत है, amine, तो two amine, और main function group, अगर a, i, o, u से start होता है, तो हमें क्या करना पड़ता है, primary suffix का e, erase करना पड़ता, तो ये e हम erase करते हैं, इसके बाद, ये हमारा six number का carbon compound है, जिसकी हमें IBC naming कर लिए है, तो पहला काम क्या है, select the longest carbon chain, तो longest carbon chain का selection करणा है, तो अगर, ऐसा compound, जिसमें तीन या तीन से ज़्यादा function group, जिन में carbon present हो, तो मतलब ऐसा function group, जिसमें carbon present हो, और वो तीन या तीन से ज़्यादा, एक carbon chain से डारेक्ट क्लिक कनेक होते हैं, तो फिर, उन function group के किसी भी carbon को number नहीं दिया जाएगा, यह नया rule है, तो फिर हमारे change जो है, वो ऐसी हो जाएगी, यह नया rule है, या रखना में गूँँगा, तो numbering करेंगे हम यहां से, यह one है, यह two है, और यह three है, तो यह हमारे function group बन जाएगे, अब यहां पे CN के लिए हम नाइट्राइल जो है, suffix यूज नहीं करेंगे, एक special suffix यूज करते हैं, कार्बो नाइट्राइल, और यह तब किया जाता है, जब CN तीन या तीन से जादा प्रेजेंट हो, और वो direct किस से करेक्ट हो, वो carbon जेन से करेक्ट हो, तो function group जिसमें carbon प्रेजेंट होता है, और वो तीन या तीन से जादा बार directly करेक्ट होते हैं, तो उनका special suffix नहीं लिखा जाता है, तो वो क्या होता है, अगर आपका COH function group है, अगर कि तीन या तीन से जादा बार attached होता है करेंगें से, तो इसको हम carboxylic acid बोलेंगे, अगर आपका function group cn है, ये तीन या तीन से जादा बार present है, तो इसको हम carbo nitrile बोलते हैं, अगर आपका Ltehyde group है, ये तीन या तीन से जादा बार present है, तो carbo Ltehyde बोलते हैं, अगर आपका C double point O, NH2, मतला, Amide group तीन या तीन से जादा बार attached हो, तो इसको बोले जाता है carbox amide, तो बस इस compound के हमें naming करनी है, तो substitute तो उसमें है ही नहीं, तो principal chain लिखा जादा है, कितने carbon के chain हैं, तीन carbon की, तो आएगा प्रोप, फिर primary suffix, तीनो carbon single counted है, तो आएगा तीन, इसके बाद main function रुपाएगा, तो कितने हैं, one, two and three main function रुप है, यह one and two and three position पे हैं, तो one, two, three, तो तीन के लिए हम यूज़ करते हैं, try, और special suffix लिखा जाएगा, तो cn के लिए जाओगा, carbonite trial, तो carbonite trial लिखा जाएगा, यह हमारा इसका नाम हो जाएगा, प्रोपेन, one, two, three, tri carbonite trial, इसके बाद यह 7th और 8th नंबर का carbon compound है, इसके हमें IPC naming करनी है, तो देखो यहाँ पे, यह CHO है, यह CHO है, और यह CHO है, तीन CHO direct जो है, वो carbon chain से connect है, तो फिर इन को chain में सामिल नहीं दिया जाएगा, इन में से किसी को number नहीं दिया जाएगा, तो हमारी chain जो है, वो यह हो जाएगा, नंबर जो है, हम किस terminal से start करेंगे, इस terminal से, क्योंकि CHO पहले position पे है, और यह CHO second पे आएगा, तो substitute index में है नहीं है, तो principle chain लिखा जाएगा, चार carbon की chain है, तो चार carbon के लिए यह आता है but, सभी carbon single bonded है, तो आएगा in, तो हमारा primary suffix होगा in, फिर main function रूप, तो यह तो यहाँ पे special suffix यूज के जागा, CHO, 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 तो यह है आपका one position पे है, two position पे है, and four position पे है, तीन CHO है, तो आएगा try, और CHO के लिए special suffix है क्या बताया था, carbon-dehyde, तो यह carbon-dehyde होड़ा है, butane 1,2,4 tri-carbon-dehyde, acid यहाँ पे यह वाला compound है, COS तीन ग्रूप direct connect है, तो किसी को भी number lot नहीं किया जाएगा, तो carbon chain हमारी ऐसी हुजाएगी, यह one, यह two, और यह three, तो तीन carbon के लिए हम use करेंगे prop, सारे carbon singly wanted हैं तो आएगा in, और COS के लिए special suffix यूज़ करना है, carbonic acid, तो one, two, three, tri-carbonic acid, tri-carbonic acid, tri-carbonic acid, इसका नाम है, इसके बाद यह 9 में और 10 में नंबर के carbon compound की ने में कर लिए, तो यहाँ पे देखो, यह CHO है, यह CHO है और यह CHO है, यह जो है, carbon chain से connect है, तो दो CHO तो direct carbon chain से connect है, लिकर तीसरा CHO direct carbon chain से connect नहीं होगा, तो कि आपकी longest carbon chain जो है, वो यह होगी, और यह CHO direct इस carbon से connect नहीं है, पहले वो CHO से connect है, फिर CHO connect है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे कीबल दो CHO direct carbon chain से connect है, तो यहाँ पे यह जो CHO है, इनको number lot किया जाएगा, तो यह बनेगा हमारा one, यह two, यह three, यह four और यह five तो यह जो है हमारा क्या कैने लाईगा कि यह पूरा पूरा हमारा सब्स्क्रोप्रोफ होगा होगा यह हमारा डी होगा तो बस सबसे पहले सब्स्क्रण प्रोप नाम लिखेंगे तो थर्ड नमबर पे है तो थ्री हो को प्रिफिक्स में बोलते हैं फॉर माइल तो फॉर माईल थू निएट थू जिरा आएगा क्लोश फिर आपका निपल्चेन आएगा कितने कारबन किते हैं फाइब करफ़न पी तो आयागा प्रेंट सारे कारवां सिंगल पॉंडट है तो प्राइमरी सफिक्स हमारा एन होगा तो पेंटेन और वन एंड फिप्थ नमबर पे एल्ट है तो इसका सफिक्स नियूंग क्या होगा वन एंड फाइब डाई अग तो यह वाला इ एरेस नहीं किया जाएंगा त्यूंग यहां पे डाई से स्टार्ट हो रहा है इसलिए यहां पर प्राइमरी सफिक्स का ट्रिमिनल ई इरेज नहीं किया जाएगा कि इसी प्रकार कि यह जो कारवन कंपाउंड है तो लॉंगेस्ट कारवन चैन तो हमारी यही होगी हमारा सकार यह हैं दो c sage ग्रुक तो डार्यक्त कार्वन चैन से कनेक्ट हैं यह बालें लेकिन जो यह वाहा साभश नहीं होगा तो यह पूरा का पूरा हमारा वियह स्ट्टीट ग्रुप पनेया और यह हमारा एम एफ चीप बनेगा और यह चीप बनेगा बस अब इस कंपॉंड की आईपीसी नेमिंग करनेगे हैं तो सबसे पहले सब्सुक्रेंट लेखा जाएगा तो थ्री सी ओ ओ एच इसको हम बोलते हैं प्रिफिक्स में कारबॉक्सी इसके बाद में फंक्शन रुप लेखा जाएगा तो पांच कारबन के लिए हम यूज करते हैं पैंट सभी कारबन सिंगल बॉंडेट है तो आएगा इन पैंट इसके बाद में फंक्शन रूप लिखा जाएगा तो तो कि हम में प्रिफिक्स में क्या बोलते हैं कि बन पर हैं और और फाइध पर उडाई एक अंधा तो यह हमने रहे मज़ने किया कंग क्यूंकि ना गया तो डाइंट से स्टार्ट कर घूरा है इस लिए यह इरेस लिए किया जाएगा तो थी कर्बोक्सी मित्वाइल पेंटेन वन फोल डाइव एक आसेट थैंक यू सो मुच फूर वाचिंट इस पीडियो अगर वीडियो चल लगा तो प्रेज इसको लाइक कर उसको सेर करें अगर आपने हमारे चाहिकों में तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प धंक उसे करे तो लेदों तो ए다 मैं में एपने हमारे तो समें तो चाहिकि आत्ए ईत्तु करने हमारे चेपे स्कित करे County le